जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं Indian Army me Nikli एक और भर्ती के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि Indian Army में 2021 की जितनी भी भर्तियां होनी हैं पूरे के नोटिफिकेशंस आने शुरू हो गए हैं। तो आज दोस्तों कौन से एआरओ के लिए भर्ती निकली हुई है, कौन से स्टेट के लिए और उस भर्ती में कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के जो कैंडिडेट्स होंगे भर्ती देख पाएंगे, कौन-कौन सी ट्रेड्स के लिए भर्ती निकली हुई है, उनकी education qualification, height, weight, chest, A to Z जानकारी हम आपको देने वाले हैं। तो आप देख रहे हैं इस समय हम हैं Indian Army की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर दोस्तों इस भर्ती से रिलेटेड मैं आपको ए टू जेड जानकारी देने वाला हूं। तो आपके सामने ही दोस्तों यहां से मैं ये जो नोटिफिकेशन है इसको डाउनलोड करके दिखाऊंगा, ठीक है। डाउनलोड होने लगी दोस्तों ये वीडियो, सॉरी ये नोटिफिकेशन। उसके बाद में मैं इसको जूम कर लेता हूं और आपको बता दूं कि कौन-कौन से ट्रेड्स के लिए यहाँ पर जो है वो भर्ती निकली हुई है। उसके बाद में दोस्तों इसकी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशंस हैं, इसमें भर्ती कब से कब तक चलेगी पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना। तो दोस्तों सबसे पहले जो हमारी ट्रेड्स है वो है सोल्जर जनरल ड्यूटी। तो सोल्जर जनरल ड्यूटी में अप्लाई करने के लिए आपकी जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह से इक्कीस साल होनी चाहिए। आपकी डेट ऑफ बर्थ एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में होनी चाहिए। आपकी हाइट दोस्तों 166 सेंटीमीटर और आपका जो चेस्ट है वो 77 सेंटीमीटर होना अनिवार्य है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन दोस्तों आपको यहाँ पर मैट्रिक यानी कि क्लास टेंथ पास होना चाहिए और आपके 45% मार्क्स होना चाहिए। किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में आपके 33% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। उसके बाद में हम बात कर लेते हैं सोल्जर टेक्निकल। तो सोल्जर टेक्निकल के लिए आपको जो एज लिमिट होगी वो साढ़े सत्रह से तेईस साल, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। हाइट आपकी 165 सेंटीमीटर और चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर होना चाहिए। इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपको टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट एग्जाम पास होना चाहिए, जिसमें आपके पास में साइंस के साथ में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और इंग्लिश ये चार सब्जेक्ट होना जरूरी है। ओवरऑल आपकी परसेंटेज ट्वेल्थ में 50% और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में 40% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं सोल्जर टेक्निकल यानी कि सोल्जर Soldier technical AMC में। तो दोस्तों ये जो भर्ती है वो नर्सिंग असिस्टेंट की है। तो नर्सिंग असिस्टेंट की इस भर्ती के लिए आपको एज लिमिट जो है आपकी साढ़े सत्रह से तेईस साल, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट और 77 centimetre chest plus 5 centimetre expansion तो सभी के लिए अनिवार्य है। उसके बाद में यहाँ पर टेन प्लस टू आपको पास होना चाहिए। टेन प्लस टू में आपके पास में physics, chemistry, biology and English, ये चार सब्जेक्ट होना ज़रूरी है। ओवरऑल परसेंटेज आपकी 50% और किसी भी सब्जेक्ट में 40% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए। उसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट भर्ती जो कि Soldier क्लर्क की है और स्टोर कीपर की। तो अगर आपकी हाइट और भी ज़्यादा कम है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। आपके यहाँ पर जो हाइट ली जाएगी आप देख सकते हैं ओनली 162 सेंटीमीटर। तो Soldier क्लर्क के लिए दोस्तों आपकी जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह से तेईस साल, एक एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए और आपकी जो चेस्ट है वो 77 सेंटीमीटर और आपके पास में इंटरमीडिएट क्लास आप पास होना चाहिए, साइंस, आर्ट या फिर कॉमर्स किसी भी सब्जेक्ट से। लेकिन यहाँ पर जो शर्त है वो आपकी इस प्रकार है कि ट्वेल्थ में आपके पास में इंग्लिश और मैथ होना ज़रूरी है। उसके बाद में दोस्तों आपकी ओवरऑल परसेंटेज 60% और जो किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में आपके 50% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों Soldier ट्रेड्समैन टेंथ पास और एट्थ पास दोनों की भर्ती है। उसके बाद में इसके लिए जो आपकी एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह से तेईस साल होनी चाहिए। दोनों के लिए ही एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। हाइट आपकी 166 सेंटीमीटर, चेस्ट का आपको यहाँ पर एक, एक सेंटीमीटर को और भी छूट मिलती है जो यहाँ पर जीडी ट्रेड्समैन, जीडी टेक्निकल और एएमसी वगैरह में जो भी भर्ती मैंने बताई उसमें 77 सेंटीमीटर चेस्ट ले रहे थे, यहाँ पर आपका 76 सेंटीमीटर। क्लास टेंथ या फिर क्लास एट आपके लिए पास होना चाहिए, तब आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कि जो भर्ती है वो इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो कब से कब तक होने वाले हैं। उसके बाद में हम आपके लिए बताएंगे इस भर्ती का फिजिकल जो टेस्ट होगा वो आपसे कैसे लिया जाएगा, मतलब आपकी जो रनिंग होगी, आपका चिनअप होंगी और जिगजैग बैलेंस और जो भी होता है, ठीक है। तो इस भर्ती की जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं दोस्तों वो 23 दिसंबर 2020 से लेकर 5 फरवरी 2021 तक आप Indian Army की ऑफिशियल वेबसाइट www.joinindianarmy.nic.in पर जाकर कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो भर्ती है दोस्तों कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट और कौन-कौन से किस एआरओ के अंडर में निकली हुई है वो आपको बता दें। ये जो भर्ती है दोस्तों वो एआरओ रिक्रूटिंग ऑफिस कालीकट के लिए भर्ती है और इस भर्ती में दोस्तों UT of Mahe at Kannur, ठीक है, के लोग भर्ती देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपके लिए बता दें कि ये जो भर्ती है वो 20 फरवरी 2021 से 31 मार्च 2021 तक चलेगी, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों इस भर्ती से रिलेटेड आपके लिए जो एक बहुत ही ज़रूरी है वो आपको बता दें आपका फिजिकल कैसा लिया जाएगा। तो फिजिकल के लिए आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे आपके 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी, जिसको आपको ग्रुप वन या ग्रुप टू में पास करना होगा। ग्रुप वन पाँच मिनट तीस सेकंड तक होगा और ग्रुप टू पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड तक होगा। उसके बाद में आपके मार्क्स, अगर आप ग्रुप वन में आते हैं तो आपको सिक्सटी मार्क्स और ग्रुप सेकंड में आते हैं तो आपके लिए फोर्टी एट मार्क्स दिए जाएंगे। उसके बाद में आपकी जो चिनअप्स होंगे, दस चिनअप में आपके लिए फोर्टी मार्क्स, नौ चिनअप्स में आपके लिए थर्टी थ्री मार्क्स, आठ लगाएंगे तो ट्वेंटी सेवन, सात में ट्वेंटी वन और छः में सिक्सटीन मार्क्स आपको दिए जाएंगे। उसके बाद दोस्तों नाइन फीट डिच और जिगजैग जो बैलेंस है वो आपके लिए ओनली क्वालिफाई करना होगा। और एक आपको बहुत ज़रूरी बात बता दूं कि ये जो फिजिकल के जो नंबर मिलते हैं आपके लिए वो केवल ट्रेड्समैन और जीडी के लिए ही होते हैं, ठीक है। बाकी के जो ट्रेड्स हैं जैसे कि सोल्जर क्लर्क है, सोल्जर टेक्निकल, नर्सिंग असिस्टेंट, इनमें आपके फिजिकल के कोई भी मार्क्स आपको नहीं दिया जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। लेकिन जय हिंद बोलने से पहले आप सभी को बता दूं कि ये जो वीडियो है आप इस वीडियो के लिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पर आपके लिए गवर्नमेंट जॉब के अपडेट के साथ साथ जनरल नॉलेज की वीडियोस भी मिलती रहती हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।